जय हिंद, जय Bharat and welcome to DEF Talks. This is Aadi Achint. Bharat और रशिया के रिलेशंस के बारे में काफी बारी मैंने बात करी है कि किस तरह ये रिलेशंस बहुत ही अच्छी तरह से आगे जा रहे हैं। The development of defence as well as trade relations हैं, this are actually very very good. एक बहुत ही मोटा अपडेट आया है कि भाई रशिया ने भारत को चूज करा है over China for its non nuclear ice breaker construction programme. और ये Ice Breaker construction programme जो है, इनके नॉर्दर्न सी रूट का एक जो डेवलपमेंटल प्लान है उसके अगेंस्ट, उसके अंडर आता है। इस northern sea route developmental plan के चक्कर में इन रशिया ने एक कमिटमेंट करी है कि 2030 तक ये लोग इस नॉर्दर्न सी रूट से 150 million ton petroleum, natural gas, coal वहां से सप्लाई करेंगे दुनिया को, उनके जितने भी लोग खरीदते हैं उस वहां से सप्लाई करेंगे। ये चीज तो हमको पता ही है कि साहब जिस तरह से रशिया से भारत तेल ले रहा है और कोल ले रहा है और भी सारी चीजें ले रहा है, Russia has become one of the biggest suppliers of crude oil and energy related things in the world today. क्योंकि भारत का तो इतना ज्यादा ही है और उसी तेल को आप साफ सूफ करके फिर यूरोप को बेच देते हो। तो यूरोप के, यूरोप को अगर देखें, Bharat is one of the largest suppliers of oil and oil related products to Europe, और ये सारा है रशियन तेल। ये जो प्रोजेक्ट है इनका नॉर्दर्न सी रूट का प्रोजेक्ट, ये टोटल छह सात हजार करोड़ का है और ये एक रशिया की स्टेट ओन्ड न्यूक्लियर कंपनी है जिसका नाम है रोस्टॉम, वो ये चीज आगे लेके जा रही है और वो काफी टाइम से फेवरेबल और केपेबल यार्ड्स, ये चीज उनकी तरफ से एक फ्रेज आया है, वो ढूंढ रहे हैं। यहाँ पर उनको भारत का जो एक सेटअप है वो उनको पसंद आया है and they are now wanting to go ahead. यहाँ तक कि पिछले एक डेढ़ हफ्ते के अंदर एक फिजिबिलिटी टीम आई थी जो इस जगह को पूरी तरह से चेक वेक करके पूरा सब कुछ करके आगे जा चुके हैं। टोटल इनका जो डेवलपमेंटल प्लान मैंने आपको बताया नॉर्दर्न सी रूट का, उसके अंदर 50 आइस ब्रेकर्स बनेंगे जिसके अंदर धीरे धीरे करके they want to start the constructions. अभी इस टाइम पे 4 का आपको कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा and Russians are now saying कि आप 4 बनाइए, उसके बाद this this will be a regular contract that you will be building ships for us. वैसे भी देखिए इतना सारा जो रुपी फंसा हुआ था भारत के अंदर, उसके उसको इन्वेस्ट करने के लिए चार, चार पांच बिलियन डॉलर्स के उन्होंने शिप्स के ऑर्डर पहले भी दिए हुए हैं, जो कार्गो शिप्स हैं, करीब करीब 27 से 30 शिप्स, कार्गो शिप्स आप रशियंस के लिए बना रहे हो, which include oil tankers and other other cargo ships as well. तो ये अभी काम चल ही रहा है कि ये एक और अभी कॉन्ट्रैक्ट भारत के हाथ में आएगा जब चार non nuclear ice breaker ships आप बनाओगे। रशिया और भारत इस टाइम पे डिस्कस कर रहे हैं कि भाई किस तरह से जो एनर्जी सोर्सेज हैं जो भारत को चाहिए उसका एक सिस्टमैटिक सप्लाई चेन बनाया जाए जो नॉर्दर्न सी रूट से सीधा आए और भारत के पोर्ट्स के अंदर फटाफट पहुंच जाए। आपको ये चीज मैंने पहले भी बताई है कि चेन्नई व्लादिवोस्टोक कॉरिडोर तो है ही है, अभी इसको ऊपर towards the port of Murmansk and other ports in the north उसके साथ भी कनेक्शन करने की पूरी पूरी बात चल रही है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे मैं आपको बोलूं, देखिए आपके ट्रेड रूट्स आईएनएसटीसी भी है, आईमेक भी है, ये चीजें आप बात कर रहे हैं, लेकिन आपको पता ही है गहरे राज्य के जितने भी ये चाल चलन होते हैं उसके चक्कर में ये चीज डिस्टेबलाइजेशन रीजन के अंदर जो वेस्ट एशिया के अंदर आपको दिखती है, ये थोड़ी डिले ऑब्वियसली होगी।
अब भारत यार हाथ पे हाथ रख के तो बैठेगा नहीं और रशिया भी नहीं बैठेगा, बिकॉज उसको भी अपनी चीजें बेचनी है, हमको खरीदनी है। तो आप ऑब्वियसली एक ऑल्टरनेटिव एनर्जी रूट ढूंढेंगे। इसके बारे में मैंने आपको मिडिल ईस्ट के बारे में भी बताया था कि अभी सऊदी अरेबिया और ओमान के बीच में बात चल रही है कि किस तरह सऊदी, दुबई इन चीजों का ऑयल ओमान के अल दुकम पोर्ट जो भारत के पास है उस तरफ लाया जाए और जो भी उनको एक्सपोर्ट्स करने हैं भारत की तरफ वो वहां से करी जाए। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, लोग अपना एक ऑल्टरनेटिव ढूंढना शुरू करेंगे एंड जब सी रूट्स के ऊपर थ्रेट थ्रेट आएगा तो जो लैंड रूट की एक कैपेबिलिटी है, जो एक वैल्यू है, वो बाहर जरूर निकलेगी। लेकिन ईस्ट में sea routes obviously are much safer than what they are in the West. यहाँ पे ये हूतीज पता नहीं कौन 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 से ग्रुप्स हैं और ये वॉर किस तरफ जा रही है, इसके बारे में हमको ऑब्वियसली कहीं आइडिया कम ही है। सो, मैंने जैसे बताया रोस्टॉम की तरफ से चार नॉन न्यूक्लियर शिप्स बनेंगे भारत के अंदर और भारत ने भी प्रपोजल दिया है कि जॉइंट मैन्युफैक्चरिंग बनाएंगे और आ, आ, हमारे अपने शिपयार्ड्स के अंदर। तो ये अभी नेगोशिएशन चल रही है and very soon this contract will be signed and we will be going forward. इनकी एक पूरी डेलीगेशन आई थी, Indian business delegation Eastern Economic Forum के अंदर व्लादिवोस्टॉक में हमारी भी डेलीगेशन गई, काफी इसके अंदर डिस्कशंस हुए थे और ये डिस्कशंस हुए थे मोदी साहब के जुलाई 2024 में जब वो रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन से झपियां मार रहे थे, उस टाइम पे ये डिस्कशंस उन्होंने करी थी। Jokes apart, this is what was done. अब देखिए दो लीडर्स के अंदर जो पर्सनल केमिस्ट्री होती है उसके चक्कर में बहुत सारी चीजें सॉर्ट आउट हो जाती हैं and that is something which is very admirable as far as our leadership is concerned today. दोनों तरफ से बोला कि साहब ये जो शिप्स हैं ये भारत का जो एक नजरिया है <clears throat> आर्कटिक के अंदर काम करने का, उसका उसको फ्रक्टिफाई करेगा और आगे जाके जो जिस तरह से भारत और रशिया की ट्रेड बढ़नी है उसको भी फ्रक्टिफाई जरूर करेगा। Now one of the things that we need to understand कि रशियन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट इसके अंदर होगा। आरडीआईएफ एक फंड बनाया गया है, रशियन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट फंड, और इंडिया का एक एनसो ग्रुप है। ये दोनों जॉइंट पार्टनरशिप के अंदर 1800 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट करेंगे for making of this ship and the infrastructure which is required for this particular construction. ये जो आर्कटिक सी रूट है इसके बारे में काफी बातें हो चुकी हैं और ये जुलाई 2024 में लॉन्च हुआ था, चाइना रशिया ने एक लॉन्च करा था एंड भारत के ऑब्वियसली इसके अंदर काफी टाइम से इंटरेस्ट है and Russia does not want to work alone with the Chinese, क्योंकि देखिए एक वो ट्रस्ट फैक्टर जो है वो नहीं है। तो चाइना भी कोशिश कर रहा है वहां पर, but at the end of it now you can see the reality किस तरह से रशिया ने instead of giving this contract to China they have actually banked on Bharat because एक डिपेंडेबल पार्टनर है, आपकी अपनी इंटरेस्ट को वो छेड़ेगा नहीं। तो काफी चीजें रशिया को अभी समझ में आता है कि there is a major trust issue between Russia and China और ऐसी ऐसी चीजें जब होती हैं तो आपको दिखता है कि there is a big problem. As far as defence is concerned आपको ये चीज दिखेगी कि भाई अभी मलेशिया के जो सुखोई थर्टीज हैं उसके अपग्रेड कराने थे तो वो रशिया के पास नहीं गए, वो आज भारत के पास आए हैं। उन्होंने बोला कि साहब ये है, ये एवियोनिक्स हमको चाहिए, आप जरा बताओ यार आपके पास ये सिस्टम्स हैं, लगा दीजिए।
धीरे धीरे करके यू विल आल्सो फाइंड कि एस फोर हंड्रेड के स्पेयर्स और जो भी और इक्विपमेंट है उसके, उसकी मैन्युफैक्चरिंग, एमआरओ जो भी चीजें चाहिए वो भारत के अंदर एक इंडस्ट्री ऑलरेडी सेटअप हो रही है और रशियंस ने पूरी तरह से अपने लाइसेंसेज और लाइसेंस प्रोडक्शन के लिए आपको कैपेबिलिटी दी है। यहाँ तक कि भारतीय डिफेंस फोर्सेस उस एस फोर हंड्रेड के सिस्टम को लेके अपने आप एक इंडिजिनस प्लेटफॉर्म बनाना चाहती है जो, जो रशियन 550 सिस्टम के करीब में रहेगा। सो, उसका भी ऑलरेडी काफी कुछ काम चल रहा है। आई बिलीव नेक्स्ट ईयर तक उसके भी ट्रायल शुरू हो जाएंगे। So there is a lot between India and Russia जो चीजें चल रही हैं, एंड यहाँ पर भारत भी रशिया को फोर्स कर रहा है कि भाई हमारी जो कॉर्पोरेट्स हैं उनको भी आप अपने मार्केट में एंट्री दीजिए। काफी हद तक धीरे धीरे करके वो शुरू हो चुका है and that will be very interesting to see go going forward. जब ये चीज होती है तो गहरे राज्य के पेट में दर्द होनी शुरू हो जाती है, और गहरे राज्य के पेट में जब दर्द होती है तो उसका एक ही, एक ही चक्कर होता है। ब्लूमबर्ग के अंदर एक आर्टिकल आता है जो बोलता है कि भाई भारत अभी रशिया का नंबर टू सप्लायर है ऑफ रिस्ट्रिक्टेड टेक्नोलॉजी। नाउ इन लोगों को लगता है कि ये आर्टिकल शार्टिकल लिख के ये भारत के ऊपर प्रेशर डाल देंगे। भारत तो भाई खुले में बोल रहा है, मई के महीने में रशिया ने हमारे से आठ बिलियन डॉलर की चीजें ली हैं। Some of them can be used as dual, dual military use. तो ये चीज तो भारत ने बड़ा क्लियरली बोला है। तो इसके अंदर ब्लूमबर्ग को जो ये जो झटके पीरियोडिकली आते हैं और जो गहरे राज्य को थोड़ी सी लूज मोशन हो जाती है ये चीजें सुन के, ये मेरे को इतना समझ में नहीं आता है। तो देखिए अब इस चीज को अगर आप देखेंगे तो ये, ये, ये पढ़ के बड़े चाइनीज रिएक्शन बड़ी जबरदस्त आई है कि भैया ओहो अब देखो भारत ही भारत भारत सॉरी चाइना एक खराब नहीं है, भारत भी ऐसे उल्टे काम कर रहा है रशिया के साथ, देखो अब देखते हैं वेस्ट क्या करेगा, ये वो दिस दैट ऑल दैट चीजों, उस तरह का एक नैरेटिव चाइना से ऑलरेडी आना शुरू हो चुका है। बिकॉज चाइनीज को भी पता है कि यार ये मेरा तो जितना होल्ड था उस रीजन के और उस सेटअप के अंदर वो होल्ड जा रहा है। ब्रिक्स समिट में भी देखिए भारत ने जो चीजें बोली हैं, Russia is more or less agreed to it. China काफी टाइम से प्रेशर कर रहा था कि पाकिस्तान को इसके अंदर ले आ जाए, भारत ने बोला sorry boss that is not happening. और ये चीज आपके आप सुनेंगे कि रशियन प्राइम मिनिस्टर ने पाकिस्तान में खड़े होकर बोला कि हम भी चाहेंगे पाकिस्तान को आना चाहिए ब्रिक्स के अंदर, लेकिन क्या है ना ब्रिक्स एक कंसेंसस ड्रिवन ड्रिवन प्लेटफॉर्म है और सबके कंसेंसस के बिना हम आगे कुछ नहीं कर सकते। तो ये चीज पाकिस्तान के अंदर खड़े खड़े होकर उन्होंने बोली। भारत और रशिया के रिलेशंस एक और एंगल में आगे जाएंगे जो प्रोबेबली मैं एक सेपरेट शो में आपके साथ कवर करूंगा, which will be the Central Asia. Central Asia का जो कनेक्ट बना है आपका चाबहार अफगानिस्तान के through, that is something which is going to be very very important between Bharat and Russia, क्योंकि यहां पर भी एक तरह की कोऑपरेशन अभी आपको अगले एक डेढ़ साल के अंदर बढ़ती हुई दिखेगी। There is a lot which is happening between Bharat and Russia और इसके ऊपर हमको ट्रैक रखना बहुत बहुत जरूरी है। कुछ फाइटर्स शाइटर्स की भी बात चल रही है, देखते हैं कैसे जाती है ये स्टोरी आगे। तब तक ये वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को अगर आपने नहीं करा है। Most importantly share this with your friends and families. Of course yes, आप लोग इस चैनल की तरफ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं यूजिंग द क्यूआर कोड या फिर पेपैल या फिर सुपर स्टिकर सुपर चैट्स या मेंबर्स बन गए। सवा तीन बजे हम मिलेंगे मेजर जनरल प्रभदीप सिंह से। जब तक के लिए थैंक यू सो मच, नमस्ते, जय हिंद, जय भारत।